हेलो हाय दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Ram Babu Bhuri. ASHISH the education foundation में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं कक्षा बारह जो राजस्थान बोर्ड के अंतर्गत Geography विषय है, उसका चैप्टर नंबर तीन जिसका नाम है विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व एवं वृद्धि। इस चैप्टर में हम world population distribution density and growth के बारे में पढ़ेंगे। इसका जो तीसरे चैप्टर है उसका कुछ टॉपिक हमने लिए हैं आज, जिसको 3.1 से डिनोट कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहला हमारा टॉपिक है इस चैप्टर का जनयांकिकी यानी डेमोग्राफी। डेमोग्राफी शब्द ग्रीक भाषा से संबंधित है जो दो शब्दों से मिलकर बना है, डेमो प्लस ग्राफी। डेमो का मतलब होता है जनता और ग्राफी का मतलब होता है लिखना। अर्थात इन दोनों शब्दों को एक साथ अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ तो इसका मतलब होता है जनता के विषय में लिखना, जनता के बारे में लिखना। जैसे जनता का अंतर्गत हम विषय में लिखते हैं कि कितने लोग मेल हैं, कितने फीमेल हैं, इत्यादि जानकारी जुटाना। इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग फ्रांसीसी लेखक आसिले गुइलार्ड ने 1855 में किया था। जनसंख्या के व्यवस्थित और वैज्ञानिक अध्ययन को ही जनयांकिकी कहते हैं। अगला टॉपिक है अपना जनसंख्या वितरण, पॉपुलेशन Density. जनसंख्या वितरण से तात्पर्य धरातल पर मनुष्य के फैलाव या जमाव का स्वरूप कैसा है। अर्थात जनसंख्या वितरण में मनुष्य के फैलाव या जमाव का पता लगाया जाता है कि किस स्थान पर कितने मनुष्य रहते हैं। जनसंख्या वितरण से आशय जनसमूह के स्थानिक वितरण से है, जिससे क्षेत्रीय प्रतिरूप को स्पष्ट किया जाता है। समस्त पृथ्वी पर जनसंख्या का वितरण समान रूप से नहीं पाया जाता है। विश्व की 80% जनसंख्या केवल 20% भूभाग पर रहती है, जबकि शेष 20% जनसंख्या विषम परिस्थितियों वाले 80% धरातल पर रहती है। इंपॉर्टेंट है आपके लिए, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि विश्व के 80% केवल जनसंख्या केवल 20% भूभाग पर रहती है, जबकि शेष 20% जनसंख्या विषम परिस्थितियों वाले 80% धरातल पर रहती है। विश्व की, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। विश्व की जनसंख्या वर्ष 2001 में 6137 मिलियन अर्थात 613.71 करोड़ थी, जो वर्ष 2013 में बढ़कर 714 करोड़ हो गई है। नेक्स्ट अगला टॉपिक है अपना विश्व जनसंख्या के असमान वितरण का प्रतिरूप, कि किस प्रकार से असमान वितरण हुआ है। पृथ्वी की दो तिहाई जनसंख्या पृथ्वी के लगभग पृथ्वी के दो तिहाई जनसंख्या पृथ्वी के लगभग 14% भाग पर रहती है, जबकि अन्य अनुमान के आधार पर 57% जनसंख्या पृथ्वी के केवल 5% भाग पर निवास करती है। पृथ्वी के 90% भाग पर केवल 10% जनसंख्या, जबकि पृथ्वी के 10% भाग पर कुल 90% जनसंख्या निवास करती है। ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। विश्व की 85% जनसंख्या उत्तरी गोलार्ध में, जबकि 90% जनसंख्या दक्षिणी गोलार्ध में पाई जाती है। ये सॉरी, विश्व की पिचासी प्रतिशत जनसंख्या उत्तरी गोलार्ध में, जबकि पंद्रह प्रतिशत जनसंख्या दक्षिणी गोलार्ध में पाई जाती है। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस ज़्यादा बनते हैं, क्योंकि दक्षिणी गोलार्ध में महासागरों की उपस्थिति ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पर स्थल बहुत कम है, जिसकी वजह से वहाँ पर जनसंख्या कम पाई जाती है। विश्व की तीन चौथाई जनसंख्या एशिया व यूरोप महाद्वीपों में रहती है, जबकि केवल एशिया में ही विश्व की साठ प्रतिशत से अधिक जनसंख्या निवास करती है तथा ओसेनिया में विश्व की मात्र आधा प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। लगभग अस्सी प्रतिशत जनसंख्या बीस डिग्री से साठ डिग्री उत्तरी अक्षांशों के बीच रहती है, जबकि साठ डिग्री अक्षांश के उत्तर में केवल एक प्रतिशत से भी कम जनसंख्या निवास करती है। विश्व की जनसंख्या का लगभग पिचहत्तर प्रतिशत भाग महाद्वीपों के किनारों की ओर बसा हुआ है, क्योंकि जैसे जैसे किनारों से महाद्वीपों की ओर आंतरिक भागों की ओर जाते हैं तो जनसंख्या का संकेंद्रण कम होता जाता है। विश्व के लगभग अस्सी प्रतिशत जनसंख्या सागर तल से 500 मीटर की ऊंचाई तक क्षेत्रों में निवास करती है, अर्थात इससे अधिक ऊंचाई पर जनसंख्या कम होती जाती है। नेक्स्ट है विश्व जनसंख्या का वितरण। विश्व जनसंख्या का वितरण किस प्रकार से हो रखा है? वर्ष 2001 में जनसंख्या संदर्भ ब्यूरो वाशिंगटन द्वारा प्रकाशित आंकड़ों के अनुसार एशिया की जनसंख्या तीन सौ बहत्तर करोड़, अफ्रीका की जनसंख्या इक्यासी दशमलव आठ करोड़, यूरोप की रूस सहित जनसंख्या बहत्तर दशमलव सात करोड़, दक्षिणी अमेरिका की पैंतीस करोड़, उत्तरी अमेरिका की उनचास दशमलव चार करोड़ तथा ओसेनिया की तीन दशमलव एक करोड़ थी। अर्थात सर्वाधिक जनसंख्या का महाद्वीप एशिया महाद्वीप तीन सौ बहत्तर करोड़ करोड़ था और उसके बाद अफ्रीका महाद्वीप जहां पर इक्यासी दशमलव आठ करोड़ था और तीसरे नंबर पे है यूरोप, जिसमें भी रूस को शामिल किया गया है, बहत्तर दशमलव सात करोड़ जनसंख्या थी। संयुक्त राष्ट्र संघ की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2013 में विश्व की कुल जनसंख्या 714 करोड़ थी, जो दो महाद्वीपों के अनुसार निम्नलिखित प्रकार से है। यहाँ से क्वेश्चन पुटअप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2013 में विश्व की कुल जनसंख्या कितनी थी, तो आप जवाब देंगे 714 करोड़। अब देखो ये 714 करोड़ है, ये अलग अलग महाद्वीपों के हिसाब से अलग अलग फैली हुई है। एशिया महाद्वीप जो है वहाँ पर 4302 मिलियन जनसंख्या है, जो विश्व की साठ दशमलव सत्ताईस प्रतिशत है। अफ्रीका महाद्वीप की बात करें तो अफ्रीका महाद्वीप में 1100 मिलियन लोग रहते हैं, जो विश्व का पंद्रह दशमलव इकतालीस प्रतिशत है। यूरोप महाद्वीप जो तीसरे स्थान पर है, वहाँ पर 740 मिलियन लोग रहते हैं, जहाँ दस दशमलव सैंतीस प्रतिशत विश्व का है। उत्तरी अमेरिका की बात करें तो चार नंबर पे हैं, पाँच सौ सत्तावन मिलियन लोग रहते हैं, जो सात दशमलव अस्सी प्रतिशत है विश्व का। दक्षिण अमेरिका की बात करें तो 401 मिलियन लोग रहते हैं और विश्व का पाँच दशमलव बासठ प्रतिशत है। ओसेनिया की बात करें तो 38 मिलियन लोग रहते हैं और जीरो दशमलव तिरपन प्रतिशत है विश्व का। इस प्रकार से कुल की बात करें तो सात हज़ार एक सौ अड़तीस मिलियन लोग हैं, जो अपने आप में सौ परसेंट के बराबर है।
जो संयुक्त राष्ट्र संघ की रिपोर्ट के अनुसार 2013 में जनसंख्या। यहाँ से क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं कि सर्वाधिक जनसंख्या किस महाद्वीप में है? एशिया महाद्वीप में है। नेक्स्ट बात करते हैं विश्व जनसंख्या का वितरण। विश्व जनसंख्या का वितरण किस प्रकार हो रखा है? जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के कुछ बड़े देशों की वर्ष 2001 एवं 2013 की सूची। हम सबसे पहले बात करते हैं चीन की, जो सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है, जहां पर वर्ष 2001 में 1273 मिलियन जनसंख्या थी, जो 2013 में बढ़कर तेरह सौ सत्तावन मिलियन हो गई है। दूसरे स्थान पर है भारत, ये इंपॉर्टेंट है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। भारत की जनसंख्या 2001 में 1027 मिलियन थी, जो 2013 में बढ़कर 1276 मिलियन हो गई है। तीसरे स्थान पर है संयुक्त राज्य अमेरिका, जिसकी 2001 में जनसंख्या दो सौ पिचासी मिलियन थी, जो बढ़कर 2013 में 316 मिलियन हो गई है। चौथे स्थान पर इंडोनेशिया है, जिसकी जनसंख्या 2001 में 206 मिलियन थी, जो 2013 में बढ़कर 248 मिलियन हो गई है। पाँचवें नंबर पर ब्राज़ील का आता है, जिसकी जनसंख्या 2001 में एक सौ बहत्तर मिलियन थी, जो 2013 में बढ़कर एक सौ छियानवे मिलियन हो गई है। पाकिस्तान की बात करें तो छठे स्थान पर है, जो 2001 में 145 मिलियन जनसंख्या के साथ था, आज 2013 की बात करें तो एक सौ इक्यानवे मिलियन हो गई है। रूस की जनसंख्या की बात करें जो सातवें नंबर पर है, ये 2001 में जनसंख्या यहाँ की 140 मिलियन थी, जो 2013 में बढ़कर एक सौ चौवालीस मिलियन हो गई है। आठवें नंबर पर बांग्लादेश है, जहाँ 2001 की जनसंख्या 134 मिलियन थी और 2013 में एक सौ सत्तावन मिलियन हो गई है। नौवें नंबर की बात करें तो जापान का आता है और वहाँ 2001 में 125 मिलियन थी, जो 2013 में 127 मिलियन है। नाइजीरिया की बात करें तो जो दसवें नंबर पर है, वहाँ पर 2001 में 127 मिलियन थी, जो 2013 में बढ़कर एक सौ चौहत्तर मिलियन हो गई है। नेक्स्ट बात करेंगे विश्व जनसंख्या के वितरण के अंतर्गत ही। जनसंख्या वितरण के स्थानिक दृष्टिकोण के अनुसार विश्व की 90% जनसंख्या उत्तरी गोलार्ध में पाई जाती है। विश्व को जनसंख्या वितरण की दृष्टि से निम्न भागों में बांटा जा सकता है। पहला है सघन जनसंख्या प्रदेश, दूसरा है सामान्य जनसंख्या प्रदेश, तीसरा है विरल जनसंख्या प्रदेश और चौथा है अति न्यून जनसंख्या के प्रदेश। सघन जनसंख्या प्रदेश का मतलब होता है कि बहुत ही ज़्यादा ऐसे प्रदेश जहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है। जैसे हम पहले क्षेत्र की बात करेंगे पूर्वी एशिया में, तो पूर्वी एशिया में चीन, जापान, दक्षिण कोरिया, ताइवान व हांगकांग ऐसे देश हैं जहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है। फिर बात करेंगे दक्षिण एशिया की। दक्षिण एशिया में भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश व नेपाल एवं संपूर्ण दक्षिण पूर्वी एशिया की बात हम करते हैं।
फिर बात करेंगे उत्तरी पश्चिमी यूरोप की, तो यहाँ पर Great Britain, Germany, Holland, Belgium, France, Ireland, Denmark, Spain व इटली ऐसे देश हैं जहाँ पर सघन जनसंख्या निवास करती है। फिर बात करेंगे पूर्वी व उत्तरी अमेरिका की, तो उत्तर पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका यानी संयुक्त राज्य अमेरिका का उत्तर पूर्वी भाग, दक्षिण पूर्वी कनाडा यानी कनाडा का दक्षिण पूर्वी भाग, यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है। उत्तर अमेरिका में एक महत्वपूर्ण बिंदु है, उत्तर अमेरिका में सत्रह सौ उन्यासी की औद्योगिक क्रांति के बाद ही जनसंख्या तीव्रता से बढ़ी है। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, जो जनसंख्या सामान्य जनसंख्या के प्रदेश को बताता है। एंडीज पर्वत पर प्रतिकूल भौतिक दशाओं के होते हुए भी तांबे की उपलब्धता के कारण चिली के चुकाड़ व कमरा कामरा शहर में सामान्य जनसंख्या निवास करती है। यानी वहाँ पर एंडीज पर्वत पर प्रतिकूल भौतिक दशाएं हैं, मानव के रहने के लिए अनुकूल नहीं है, फिर भी मानव क्या है, स्वार्थी है, जिसकी वजह से वहाँ पर रह रहा है, क्योंकि वहाँ पर किसकी उपलब्धता है, तांबे की उपलब्धता है। कनाडा के यूरेनियम शहर में यूरेनियम के कारण सामान्य जनसंख्या निवास करती है। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में स्वर्ण के खनन के कारण, तो यह आपसे क्यों पूछा जा सकता है कि पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में किसके कारण जनसंख्या का निवास हो रहा है, तो स्वर्ण खनन के कारण, यूरेनियम के कारण कनाडा में, और तांबे के कारण एंडीज पर्वत पर प्रतिकूल दशाओं के होने के कारण फिर भी चिली के चुकाड़ और कामरा शहर में सामान्य जनसंख्या निवास है। विरल जनसंख्या निवास की बात हम करते हैं। यह प्रदेश विश्व के सत्तर प्रतिशत भूभाग पर स्थित है, जहां विश्व की केवल पाँच प्रतिशत जनसंख्या ही पाई जाती है। यानी विश्व का जो संपूर्ण भूभाग है वो सौ परसेंट है, उस सौ परसेंट में से सत्तर परसेंट भाग ऐसा है जहां पर विरल जनसंख्या पाई जाती है, अर्थात विश्व के केवल पाँच प्रतिशत जनसंख्या यहाँ पर पाई जाती है। इन क्षेत्रों में स्थिति उच्चावच जलवायु की विषम परिस्थितियाँ होती है, जिसके कारण यहाँ पर विरल जनसंख्या पाई जाती है। अति न्यून जनसंख्या के प्रदेश, अति न्यून यानी बहुत ही कम जनसंख्या जहाँ पर पाई जाती है। जलवायु और धरातल की कठोरता के कारण विश्व के विशाल क्षेत्रों में जनसंख्या न के बराबर होती है, अर्थात ऐसे क्षेत्र प्राय निर्जन होते हैं, कोई भी नहीं रहता है। ऐसे क्षेत्रों में अति शीतल, उष्ण मरुस्थल, उच्च धरातलीय, विषुवत रेखीय आर्द्र वन तथा मध्य अक्षांशीय मरुस्थलीय प्रदेश आते हैं। इन क्षेत्रों में अल्प जनसंख्या पाई जाती है। अब बात करते हैं, आपको डायग्राम से बताते हैं कि विश्व जनसंख्या वितरण में सघन प्रदेश कौन-कौन से हैं, सामान्य प्रदेश कौन-कौन से हैं और विरल जनसंख्या वाले प्रदेश कौन से हैं, अति न्यून वाले कौन-कौन से प्रदेश हैं। तो आपको यहाँ पर एक संसार का चित्र नजर आ रहा है, तो यहाँ पर इसको बोलते हैं संपूर्ण को उत्तरी अमेरिका, यह होता है दक्षिणी अमेरिका, यह होता है आपका अफ्रीका महाद्वीप, ये वाला जो पोर्शन होता है वो आपका यूरोप होता है, ये आपका रसिया वाला पार्ट होता है, यहाँ पर आपका भारत है, ये एशिया की बात हम कर रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर, और ये ऑस्ट्रेलिया आता है, यहाँ पर ये ये मडगास्कर है, यहाँ पर ये श्रीलंका है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सघन जनसंख्या प्रदेश। सघन जनसंख्या प्रदेश यानी जो आपको ये काले काले कलर नज़र आ रहे हैं, यहाँ पर सघन जनसंख्या प्रदेश पाए जाते हैं। जो ब्लैक कलर का रखा है, यहाँ पर सघन जनसंख्या प्रदेश पाए जाते हैं। भारत के भी देखो, भारत के हिमालय के आसपास के क्षेत्रों की बात हम कर रहे हैं और सागर के किनारे किनारे पर सघन जनसंख्या प्रदेश पाया जाता है। राजस्थान में कम पाया जाता है क्योंकि राजस्थान यहाँ पर है, तो राजस्थान में क्यों? क्योंकि मरुस्थल है। एशिया की बात करेंगे तो एशिया में समुद्र के किनारे किनारे सघन जनसंख्या प्रदेश पाया जाता है। सामान्य जनसंख्या प्रदेश में ये खड़ी लाइनें जो नज़र आ रही है सघन के पास में है, ये सारी की सारी सघन जनसंख्या प्रदेश के क्षेत्र हैं। विरल जनसंख्या प्रदेश में ये जो खड़ी लाइनें हैं डॉट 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 करके हुए, ये सारे सारे प्रदेश विरल जनसंख्या प्रदेश के पाए जाते हैं। अति न्यून में जहाँ पर कोई भी लाइन नहीं है, जैसे ये वाला प्रदेश, ये ग्रीनलैंड का प्रदेश, ये रसिया का पार्ट है, जो यहाँ पर ये साइबेरिया की बात हम कर ले रहे हैं, तो ये दक्षिण अमेरिका का मध्य भाग है, ये अफ्रीका महाद्वीप का मध्य भाग है, ये ऑस्ट्रेलिया का मध्य भाग है। यानी हमने ये भी पढ़ रखा है कि महाद्वीपों के अंतर्गत अंदर की ओर चलते हैं तो जनसंख्या कम होती चली जाती है। तो आज के लिए बस इतना ही, आगे का चैप्टर नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ASHISH THE EDUCATION FOUNDATION में आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आपने हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि और भी बढ़िया बढ़िया वीडियो देखने को आपको मिले और आपकी स्टडी में आपकी हेल्प करे। वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। Thank you.